दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel beyourmoneymanager और आपके फाइनेंशियल सफर को सुहाना बनाने से जुड़ी एक और जानकारी के साथ हाजिर हूं मैं, यानी आपका मनमित्र रजनीशकांत। दोस्तों, अगर आपने IRCTC या फिर उज्जीवन या फिर CSB बैंक के IPO में किसी कारणवश पैसे लगा करके पैसे कमाने का मौका गंवा दिया है तो इस बार आप ये मौका मत चूकिएगा, क्योंकि एक और शानदार IPO आने वाला है जो कि आपका इंतजार कर रहा है। तो चलिए आज हम इस एपिसोड में इस IPO की डीटेल्स बताने जा रहे हैं, साथ ही साथ हम इस की कुछ खास खास बातों को बताएंगे ताकि आप खुद से फैसला कर सके कि IPO में पैसे आपको लगाने हैं या फिर नहीं लगाने हैं। तो जिसकी बात हम कर रहे हैं वो है SBI cards and payment services. SBI cards का IPO 2 मार्च को खुलेगा और 5 मार्च को बंद हो जाएगा। इसमें आप 2 मार्च से 5 मार्च के बीच में सुबह 10 बजे से लेकर के 5 बजे शाम तक निवेश कर सकते हैं। लेकिन इसमें निवेश करने के लिए आपके पास डीमैट खाता होना जरूरी है और डीमैट खाता आप को किसी शेयर ब्रोकर के यहाँ खुलवाना पड़ेगा। आप ज़िरोधा के जरिए भी SBI Cards के IPO में निवेश कर सकते हैं या फिर Demat Account खोल सकते हैं। तो SBI Cards के IPO की जो प्राइस है वह है सात सौ पचास रुपये से लेकर के सात सौ पचपन रुपये प्रति शेयर, यानी एक शेयर के लिए 750 से लेकर के 755 रुपये देने होंगे। लेकिन जो लोग SBI Cards के कर्मचारी हैं उनको 75 रुपये प्रति शेयर की छूट भी मिलेगी। लॉट साइज 19 शेयर है, यानी कम से कम आपको 19 शेयर के लिए बोली लगानी होगी। तो इसका मतलब यह हो गया कि आपको अगर 750 के रेट से माना जाए तो 19 शेयरों के लिए 19 गुने 750 यानी करीब करीब चौदह हजार दो सौ पचास रुपये लगाने होंगे। और अगर 755 के हिसाब से 19 को गुना करें तो कम से कम चौदह हजार तीन सौ पचास रुपये आता है। तो आपको कम से कम करीब करीब साढ़े चौदह हजार रुपये का निवेश करना पड़ेगा अगर आप SBI Cards में निवेश करते हैं तो। और कंपनी के शेयरों की लिस्टिंग 16 मार्च को संभव है। एसबीआई की सहयोगी कंपनी है SBI cards and payment services. SBI cards के IPO के बुक रनिंग लीड मैनेजर्स में शामिल हैं Kotak Mahindra capital, Axis capital, DSP Merrill Lynch, Nomura financial adviser advisory, HSBC securities और एसबीआई कैपिटल मार्केट्स। ये तो IPO के बारे में डिटेल्स हो गई, लेकिन एक्सपर्ट्स क्या कहते हैं, इस IPO में पैसे आपको लगाने चाहिए या फिर नहीं लगाने चाहिए, और अगर आप पैसे लगाते हैं तो रिटर्न की क्या गुंजाइश है। तो ज्यादातर एक्सपर्ट्स को इस IPO से बम्पर कमाई की उम्मीद है। एक्सपर्ट्स की माने तो एसबीआई कार्ड का IPO लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा दांव है, क्योंकि क्रेडिट कार्ड बाजार में कंपनी का दबदबा है और कंपनी को पेरेंट कंपनी यानी एसबीआई का फायदा भी मिलेगा।
कंपनी डिजिटल पेमेंट्स में बढ़ोतरी के ट्रेंड का फायदा उठाने की बेहतर स्थिति में है, यानी जो डिजिटल, डिजिटल पेमेंट्स में जो बढ़ोतरी हो रही है उसका फायदा भी कंपनी को मिलने वाला है। तो इसके लिहाज से भी SBI Cards में पैसे लगाना एक बेहतर चॉइस है। SBI Cards के IPO में पैसा लगाने से बढ़ते कंज्यूमरिज्म का फायदा उठाने में भी मदद मिलेगी। कंज्यूमरिज्म मतलब लोगों को खर्च करने की क्षमता है बढ़ रही है, उपभोक्तावादी प्रवृत्ति लोगों में बढ़ रही है, तो इसका फायदा भी SBI Cards में पैसे लगाने वालों को मिलने वाला है। इसके अलावा कई सारे रिपोर्ट्स आ रही हैं जिसमें कहा जा रहा है कि आने वाले समय में डिजिटल, डिजिटल ट्रांजैक्शन में और बढ़ोतरी होगी। तो डिजिटल ट्रांजैक्शन में और बढ़ोतरी, बढ़ोतरी होने का फायदा SBI Cards कंपनी को भी मिलेगा। तो इसमें जो इसके IPO में जो पैसे लगाएंगे तो डिजिटल ट्रांजैक्शन में बढ़ोतरी का फायदा उनको भी मिलने वाला है। कंपनी का ग्रोथ, ग्रोथ रेट अच्छा है, जिसका फायदा भी IPO के निवेशकों को मिलेगा। बीते तीन वर्षों में भारत में क्रेडिट कार्ड से खर्च सालाना 35.6% की दर से बढ़ा है। तो यानी लगातार ये बढ़ते जा रहा है क्रेडिट कार्ड के जरिए खर्च, तो जिसका फायदा क्रेडिट, SBI Cards के IPO में पैसे लगाने वालों को मिलेगा आने वाले दिनों में। अब थोड़ी जानकारी लेते हैं कंपनी के बिजनेस के बारे में, क्योंकि जहां पर आप पैसे लगाने जा रहे हैं वो कंपनी क्या बिजनेस करती है उसके बारे में जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि जो बहुत सारे जो मार्केट में पैसे लगाने वाले लोग हैं, जो एक्सपर्ट हैं, उनका कहना है कि आप कंपनी में मत पैसे लगाइए, कंपनी के बिजनेस में पैसे लगाइए। कहने का मतलब है कि बिजनेस कैसा है, आगे कैसा ग्रोथ करेगा, इन सब चीजों को देख करके कंपनी में के शेयर में पैसे लगाना चाहिए। तो कंपनी के बिजनेस के बारे में भी थोड़ी जानकारी ले लीजिए। तो क्रेडिट कार्ड जारी करने वाले बैंक के लिहाज से SBI Cards का एचडीएफसी बैंक के बाद दूसरा नंबर है। कंपनी के एक करोड़ कार्ड यूज हो रहे हैं और उनके जरिए दिसंबर 2019 में अंठानवे हजार पांच सौ करोड़ रुपए खर्च हुए। इस हिसाब से SBI Cards का 18% मार्केट शेयर बन रहा है। लगभग आधे कार्ड्स एसबीआई और दूसरे बैंकों के डिस्ट्रीब्यूशन चैनल के जरिए बांटे गए हैं। बाकी देश के 145 शहरों में फैले कस्टमर एग्जीबिशन एक एक्विजिशन नेटवर्क के जरिए जारी किए गए। SBI Cards में स्टेट बैंक का हिस्सा 74% है, शेष हिस्सा कार्लाइल ग्रुप के पास है। एसबीआई कार्ड की शुरुआत अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में एसबीआई और जीई कैपिटल के द्वारा की गई थी। अब है कि IPO में पैसे लगाने के रिस्क क्या हैं। जो लोग कहीं पर निवेश करते हैं वो निवेश के फायदे तो देखते ही देखते हैं, साथ ही साथ निवेश करने के क्या रिस्क होते हैं वो भी देखना जरूरी होता है। तो SBI Cards टेक्नोलॉजी का यूज करके कई मोबाइल प्लेटफॉर्म पर वर्चुअल, वर्चुअल कार्ड ऑफर कर रही है और युवाओं के बीच अपनी लोकप्रियता बढ़ा रही है, यानी युवाओं में इसकी ज्यादा मांग है। तो एक तरह से लिमिटेड ग्राहक जो है एक रिस्क है इसमें निवेश करने के। दूसरा है स्लो डाउन के चलते डिस्क्रिशनरी खर्च में कमी आ सकती है, जिससे भी नुकसान हो सकता है।
और पिछले तीन वर्षों में क्रेडिट कार्ड बकाये में 25.6 प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है, जो कि रिस्क की तरफ इशारा बढ़ करता है। मान लिया कि अगर क्रेडिट कार्ड बकाये में और ज्यादा बढ़ोतरी होती है तो कंपनी के मुनाफे पर इसका असर पड़ सकता है। तो IPO में लगाने के रिस्क भी हैं। तो आपको फायदे बता दिए, IPO में निवेश करने के रिस्क आपने जान लिया। तो अब सवाल है कि पैसे लगाया जाए या नहीं लगाया जाए, तो इसका फैसला आपको खुद करना है। इस एपिसोड का मकसद था IPO के बारे में विस्तार से जानकारी देना। तो इस IPO में पैसे लगाने के लिए आपके पास Demat Account होना जरूरी है, जैसे कि मैंने पहले बताया है। तो अगर आप पैसे लगाना चाहते हैं तो आप खुद से तय करें या फिर किसी एक्सपर्ट की राय लेकर के इसमें पैसे लगाएं तो ज्यादा बेहतर होगा। तो beyourmoneymanager में आज इतना ही, लेकिन अपने फाइनेंशियल सफर को सुहाना बनाने के लिए देखते रहिए अपना YouTube channel beyourmoneymanager। और अगर अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें और पैसों से जुड़े हुए कोई भी सवाल हो तो जरूर पूछें। आपका कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।